हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं सक्षम साक्षी के बारे में, Competent Witness के बारे में। सक्षम साक्षी, ठीक, Competent Witness के बारे में। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी क्या करें। सामान्यतः जो नियम है उसके अनुसार सभी लोग साक्ष्य देने के लिए सक्षम माने जाते हैं या क्षमता रखते हैं। और जो असक्षमता होती है, असक्षमता, ठीक है, ये अपवाद में है। भाई कानून की नज़रों में, विधि की दृष्टि में सभी लोग साक्ष्य देने के लिए समान है, कोई भी साक्ष्य दे सकता है, और अगर जो नहीं दे सकता है वो अपवाद है। परंतु कौन, इसमें कौन-कौन शामिल है जो सक्षम साक्षी नहीं है? जैसे कम एज के होने के कारण कोई बच्चा सात साल या उससे कम का है, छः साल या उससे कम का है, या वो बच्चा जिसकी आयु ज़्यादा है या, या पाँच छः साल का ही है और बात को समझने में असमर्थ है, तो वो सक्षम साक्षी नहीं माना जाएगा। वो व्यक्ति जो बहुत वृद्ध है, वो वृद्ध होने के कारण सक्षम साक्षी नहीं माना जाएगा। शारीरिक और मानसिक रूप के रूप से वह सक्षम नहीं है, शारीरिक या मानसिक रूप से वह रोगी है या रोगी होने के कारण वो सक्षम साक्षी नहीं माना जाएगा। इसी प्रकार अन्य कारण से, अन्य कारण भी हो सकते हैं और न्यायालय के विचार में, न्यायालय की सोच में कोई व्यक्ति जिससे कोई प्रश्न पूछा जाता है, कोई प्रश्न पूछे गए हैं और समझने में और उसका युक्तियुक्त उत्तर देने में असमर्थ है, तो सक्षम साक्षी नहीं माना जाएगा, साक्ष्य देने के लिए क्षमता नहीं रखता है ये माना जाएगा, ये कहा जाएगा। सक्षम साक्षी के आवश्यक तत्व, इसके आवश्यक तत्व देखिए कौन से हैं, ठीक, आवश्यक जो तत्व हैं, तत्व में क्या बताया है कि उल्टा देख लीजिए, कर लीजिए उसे कि कौन सक्षम नहीं है, जो सक्षम नहीं है उसे छोड़ के बाकी सब सक्षम है। तो कौन सक्षम नहीं है, पहले ये देखिए कौन सक्षम नहीं है।
ठीक, तो पहला दिखाया है इसमें कि न्यायालय द्वारा पूछे गए प्रश्नों को समझने में समझने में असमर्थ होना। न्यायालय द्वारा न्यायालय द्वारा पूछे गए प्रश्न को समझने में असमर्थ असमर्थ व्यक्ति असमर्थ असमर्थ हो, ठीक है, व्यक्ति असमर्थ हो, ये पहला तत्व है। दूसरा तत्व है कम आयु होना, आयु का कम होना, ठीक, कम होना। तीसरा तीसरा है अत्यधिक बुढ़ापा, अत्यधिक बुढ़ापा, अत्यधिक बुढ़ापा। चौथा है मानसिक अथवा शारीरिक बीमारी, मानसिक अथवा शारीरिक शारीरिक बीमारी, ठीक। और पांचवा है इसी प्रकार का अन्य कोई कारण, इसी प्रकार का अन्य कोई कारण, अन्य कोई कारण। तो ये इतने तत्व हैं जो सक्षम नहीं है, बाकी सब लोग साक्ष्य देने में सक्षम माने गए, सक्षम साक्षी माने गए हैं साक्ष्य देने के लिए। चाइल्ड विटनेस के बारे में देखिए, जो चाइल्ड विटनेस होता है, चाइल्ड विटनेस बालक साक्षी, ठीक, बाल बाल साक्षी, जो चाइल्ड विटनेस होता है उसके बारे में देखिए। चाइल्ड विटनेस के बारे में ये कहा गया है धारा 118 में, धारा 118 में कि असक्षमता का कारण बालकपन बताया गया है 118 में। असक्षमता का कारण का कारण बालकपन दिखा बताया गया है या बालपन बताया गया है। बालक की जो क्षमता है उसका निर्धारण भी न्यायालय प्रश्नों को पूछ कर करती है, पूछ कर कर सकेगी। यदि बालक इतनी बुद्धि का है कि जो प्रश्न उससे उससे पूछे जा रहे हैं उसे समझ रहा है और समझकर उत्तर अगर दे रहा है, युक्ति उत्तर दे रहा है, तो उसके द्वारा दिया जाने वाला साक्ष्य साक्ष्य के रूप में मान्य होगा। यहाँ तक कि अगर पाँच या छः वर्ष का बालक है, पाँच से छः साल का अगर कोई बच्चा बच्चा है, अगर वो न्यायालय के प्रश्नों को समझ रहा है और समझ कर युक्तियुक्त जवाब भी दे रहा है तो वो सक्षम साक्षी माना जाएगा, साक्ष्य देने के लिए सक्षम समझा जाएगा। परंतु 12 वर्ष से नीचे के बालक यदि साक्षी के रूप में पेश होते हैं, उन्हें शपथ नहीं दिलाई जा सकती। 12 वर्ष, देखिए 12 साल का या उससे नीचे का, 12 वर्ष या उससे छोटा, उससे नीचे के जो बच्चे होते हैं उन बालकों को साक्ष्य देने के लिए शपथ नहीं दिलाई जाएगी। और पाँच से छः साल तक का भी अगर बच्चा है और क्वेश्चन को समझता है, युक्तियुक्त जवाब देता है, तो वो सक्षम साक्षी माना जा सकता है। अब यहाँ पर वृद्ध, बीमार और पागल व्यक्ति, वृद्ध, बीमार, नहीं बीमार, वृद्ध और पागल व्यक्ति, पागल। अब ये तीन व्यक्ति होते हैं, तीनों के लिए कहा गया है। अच्छा, इसमें एक बात और होती है, कभी-कभी बहुत वृद्ध हो जाने के कारण कोई व्यक्ति की जो समझ होती है वो कम हो जाती है, और यदि न्यायालय पाता है कि अति वृद्ध हो जाने के कारण जो साक्षी है वो प्रश्नों को समझने में और युक्ति युक्त उत्तर देने में असमर्थ है, तो वह साक्ष्य नहीं दे सकता। अगर वो बूढ़ा व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, पागल व्यक्ति अगर न्यायालय द्वारा पूछे गए प्रश्नों को नहीं समझ पाता है या युक्ति युक्ति युक्त उत्तर नहीं दे, दे सकता, रीजनेबल उत्तर नहीं दे पाता है, तो फिर वो व्यक्ति सक्षम नहीं माना जा सकता साक्ष्य देने के लिए। इसी प्रकार शारीरिक और मानसिक रूप से कोई रोग से ग्रस्त है या ग्रस्त होने के कारण न्यायालय के प्रश्नों को नहीं समझ पाता है, उत्तर नहीं दे पाता है, तो फिर वो भी सक्षम साक्षी नहीं माना जाएगा। अगला है मूक साक्षी, डम्ब विटनेस, मूक साक्षी। तीसरा देखिए मूक, मूक साक्षी का जो प्रावधान है डम्ब का, डम्ब विटनेस का, वो है धारा 119 में, 119 धारा 119 में इसका प्रावधान है, यदि कोई साक्षी बोलने में असमर्थ है तो इतने मात्र से वह साक्ष्य देने में असमर्थ नहीं माना जा सकता। अगर कोई व्यक्ति मूक है, बोल नहीं सकता, तो आप ये नहीं कह सकते कि वो व्यक्ति सक्षम नहीं है साक्ष्य देने के लिए, क्योंकि जो मूकपन है, मूकपन है वो उसका जो बौद्धिक या तर्क है उससे कोई लेना देना नहीं होता।
कोई व्यक्ति बोलने में असमर्थ रोग के कारण हो सकता है या मौन व्रत लेने के कारण भी नहीं बोल सक, नहीं बोलता है, या जन्मजात गूंगा भी हो सकता है। तो गूंगा व्यक्ति मूर्ख नहीं होता है, मूर्ख नहीं माना जाता है कि वो तर्क ना लगा सके, दिमाग ना चला सके। उसके द्वारा उसके द्वारा दिया गया साक्ष्य धारा 119 में मान्य है और ये सक्षम साक्षी माना गया है, सक्षम साक्षी होता है, मूक साक्षी, ठीक, सक्षम साक्षी है। इसी में दंड विधि जो संशोधन अधिनियम है, दंड विधि संशोधन अधिनियम 2013 द्वारा 119 में तात्विक परिवर्तन किया गया, कुछ थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है। वो परिवर्तन क्या है, देखिए 119 में साक्षी का मौखिक रूप से सू जो सूचित करने में असमर्थ होना, तो ऐसा कोई साक्षी जो बोलने में असमर्थ है, ऐसे अन्य रीति से, ऐसे अन्य रीति से जिससे उसे बोधगम्य बना सकता है, जैसे कि लिखकर, बोधगम्य से मतलब लिखकर बोधगम्य बना सकता है, लिखकर बोधगम्य कर सकता है, संकेतों से बोधगम्य कर सकता है, चिन्हों से बोधगम्य कर सकता है, जिस कोर्ट में आए कोई निशान बना सकता है, कोर्ट में आए कोई संकेत दे सकता है, लिख के बता सकता है। तो उन्होंने कहा अगर ऐसा कोई व्यक्ति है किंतु वह लेखन लिखित रूप से होना चाहिए और खुले न्यायालय में हो ये सब काम। इस संशोधन द्वारा कहा गया खुले न्यायालय में प्रकट संकेत, चिन्ह, मौखिक साक्ष्य माना जाएगा, लेकिन द्विभाषी और विशेष प्रबोधक जो होगा उसकी वीडियो भी तैयार की जाएगी, ये कहा गया है इसमें। पति पत्नी के लिए कहा गया पति पत्नी सक्षम साक्षी हैं या नहीं। धारा 120 भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 120 में प्रावधान है। उसके अनुसार जो दीवानी कार्रवाइयाँ होती हैं, दीवानी कार्रवाई कार्रवाइयाँ होती हैं, उन कार्रवाइयों में दावे पक्षकार और किसी पक्षकार का पति या पत्नी सक्षम साक्षी होंगे, सक्षम साक्षी माने जाएंगे। जिस व्यक्ति के विरुद्ध कोई दांडिक कार्रवाई होगी क्रिमिनल केस में हो तो उसका पति और पत्नी भी सक्षम साक्षी होंगे। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की सक्षम साक्षी की। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।